आदेश देता है अब इससे पहले कि सैनिक जादूगर्णी के ऊपर हमला करते वहाँ पर जादूगर्णी का ड्रैगन आकर सारे सैनिकों को दूर फेक देता है राजकुमरी रोज इसके बाद जादूगर्णी को जैक के बारे में बताते हुए कहती है कि तुम मेरा कुछ भी बिगाड नहीं सकती क्योंकि जैक मुझे केस करके सब कुछ ठीक कर देगा राजकुमारी की बात सुनकर जादुगर्णी राजकुमारी को उसका नेकलेस दिखाती है जिसे राजकुमारी ने निशानी के तौर पर जैक को दिया था राजकुमारी रोज नेकलेस को देखकर बहुत दुखी होती है क्योंकि वो समझ चुकी थी कि जादूगर्णी ने जैक को भी बंदी बना रखा है वो जादूगर्णी इसके बाद अपने ड्रैगन को महल में जाकर जैक की पैरेदारी करने के लिए कहती है लेकिन ड्रैगन के वहाँ से जाने के दारान उसकी पूँच से टकरा कर एक स्टैचू जादूगर्णी के उपर गिर जाता है और जादूगर्णी का रिंग उसके हाथ से निकल कर राजकुमारी रोज के सामने आ गया था राजकुमारी उसके रिंग को देख रही थी कि तभी एक बॉना रिंग को टच करके उसके अंदर छुपे नुकीले तार को बाहर निकाल दीता है और जब वो नुकीला तार राजकुमारी